दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। NewsClick के कार्यक्रम आज की बात में आपका स्वागत है। हमारे समाज में इन दिनों अगर देखा जाए तो अपराध और दंड यानी क्राइम एंड पनिशमेंट की ये बिल्कुल नई परिभाषा, एक नई डिफिनेशन ऐसा लगता है जैसे गढ़ी जा रही हो। संविधान वही है, कानून वही है, पर उन्हें सिर्फ कागजों और किताबों तक सीमित किया जा रहा है। असल विधान कुछ लोगों की इच्छा और मर्जी से चलाया जा रहा है, कम से कम हाल के दिनों में ऐसा ही लगता है। शासन और विधान चलाने वाली सारी एजेंसियाँ संविधान और कानून को नजरअंदाज कर उनकी इच्छा और मर्जी के आगे नतमस्तक सी हैं। तभी तो Mob lynching के नामजद अभियुक्तों को बाइज्जत छुड़वाने के लिए आदेश जारी हो रहे हैं, केसेज विड्रॉ हो रही हैं, रेप और दुष्कर्म के आरोपियों पर भुक्तभोगी महिला के सार्वजनिक बयान के बावजूद, पब्लिक स्टेटमेंट के बावजूद आरोपी पर कोई कार्रवाई नहीं होती है। जो कानून संशोधित है उसके मुताबिक तो तत्काल हो जानी चाहिए थी, लेकिन दलित बहुजन और लोक, लोकतांत्रिक यानी डेमोक्रेटिक जो मिजाज है उससे जो लैस बुद्धिजीवी हैं, जो अपने देश की आवाम के साथ खड़े हैं, उनको डराने सताने के लिए पुणे पुलिस जो है वो पुणे, महाराष्ट्र के पुणे से पुलिस नोएडा चली आती है। यहां आकर दिल्ली विश्वविद्यालय में अंग्रेजी के असिस्टेंट प्रोफेसर के घर छापेमारी करती है, किसी वारंट के बगैर, किसी एफआईआर के बगैर। छापेमारी के दौरान प्रोफेसर हनी बाबू को बताया जाता है कि उनके यहां Bhima koregaon से जुड़े एल्गार परिषद की जो मीटिंग थी उस मामले से छानबीन इस समय की जा रही है, छापेमारी इसीलिए की जा रही है। प्रोफेसर के घर किताबें खंगाली जाती हैं, ambedkar से लेकर तमाम विचारकों की किताबों पर खास नजर रखी जाती है। कुछ दिनों पहले तो एक जज साहब ने टाल्सटाय के वॉर एंड पीस पर ही सवाल खड़ा कर दिया था। बाद में बताया गया कि जज साहब ने उसी नाम की किसी अन्य लेखक की किताब का हवाला दिया। सवाल है, हमारी सरकारी एजेंसियां और विधान के जो संचालक हैं, इन दिनों किताबों के इतने पीछे क्यों पड़े हुए हैं? वो किताबों से क्यों कुपित हैं? पता चला है कि दिल्ली विश्वविद्यालय के जिस प्रोफेसर साहब के घर से पुणे पुलिस ने जो तलाशी की, वो छह घंटे तलाशी की और क्या पाया? तीन किताबें, उनका लैपटॉप और कुछ और चीजें। वहां कोई बम, पिस्तौल या त्रिशूल नहीं मिला। जहां त्रिशूल और तलवारें खुलेआम चमकाई जाती हैं, वहां पे ये सरकारी एजेंसियां स्वयं जय श्री राम करते हुए आगे कदम ताल करने लगती हैं। क्या उन्हें त्रिशूल, तलवार, बम, बारूद, पैलेट गन्स और अन्य हथियारों से संगीत की सरिता बहती नजर आती है?
अफवाह, तनाव, विद्वेष और हिंसा के कारोबारियों पर उनकी नजर क्यों नहीं जाती? किताबों से क्यों चिढ़ रहे हैं? आज का ही उदाहरण लें। जब मैं आपके सामने बात कर रहा हूं तो आज के सभी अखबारों में झारखंड से एक बड़ी खबर है। स्थानीय शासन के आदेश पर पुलिस ने कुछ माह पहले जो Mob lynching के शिकार हुए 22 साल के Tabrez अंसारी के हत्यारों पर जो मुकदमा दर्ज था वो 302 के तहत था, उसको हटा लिया गया। 302 की धारा हटा ली गई। पहले एफआईआर में यह मर्डर चार्ज था, अब आरोप पत्र जो एफआईआर है उसमें दफा 304 है, यानी, यानी जो चार्जशीट एफआईआर के बाद जो होती है वो 304 हो गया है। कहा गया है कि वो किसी के मारने से नहीं मरे। तबरेज जो मौत हुई वो किसी के मारने से नहीं हुई, वो हार्ट अटैक से हुई। उनको खंभे से बांधकर, कभी पेड़ से बांधकर मारा गया, कभी जूते से, कभी पैर से, कभी डंडे से, कभी पत्थर से। 22 साल का एक लड़का हार्ट अटैक से मरा, तो क्यों मरा? थोड़ी देर के लिए हम मान लेते हैं कि चलो हार्ट अटैक उस समय हो गया था। दहशत, दहशत और आतंक के बीच एक पिटता हुआ इंसान अपना दिल संभाल कैसे सकेगा? आखिर उसका गुनाह क्या था? पर पुलिस को हुक्म कि हत्यारों को बचाने का जुगाड़ किया जाए। झारखंड में चुनाव जो है, होने दो इस मुद्दे पर पोलराइजेशन। आदेश तो ये होगा, देखो झारखंड की सरकार और सत्ताधारी पार्टी मुसलमानों को मारने वालों को डंके की चोट पर कैसे बचाती है, इसका प्रचार करो। मैसेज ये है, संदेश ये है, हिंदुओं की कितनी रक्षक है हमारी सरकार। देश की जनता चाहे वो हिंदू हो या मुसलमान, अगर अब भी नहीं समझती कि ये हिंदू की रक्षक नहीं सबकी भक्षक होती जा रही है, इस तरह के मिजाज वाली सत्ता हमारे समाज के ताने बाने और लोकतांत्रिक ढांचे की भक्षक। यहां बताना चाहूंगा कि जिस वक्त देश स्वतंत्रता दिवस मना रहा था, पहला आजादी की वो शाम याद कीजिए, उस वक्त राष्ट्रपिता mahatma gandhi कहां थे? दिल्ली में नहीं थे, लाल किले की प्राचीर के आसपास नहीं थे, रायसीना रोड पर नहीं थे, विजय चौक पर नहीं थे, कहीं नहीं थे दिल्ली में। वो चले गए थे नोआखाली मनुष्यता को बचाने के लिए। लेकिन तबरेज को सरायकेला के एक गांव में चोरी के आरोप में मारा गया था। 18 जून की घटना है। उसे जय श्री जय श्री राम उससे कहलाया गया था। फिर अधमरा छोड़ा गया, 4 दिन बाद अस्पताल में वो मरा, फिर कुछ दिनों बाद पोस्टमार्टम हुआ। अस्पताल, पुलिस और प्रशासन सबको एक भाषा में बोलने का हुक्म दिया गया कि वो हार्ट अटैक से मरा।
इसी झारखंड में पिछले साल 29 जून को रामगढ़ में Alimuddin Ansari को लिंच किया गया, लिंच किया गया। कुछ महीने बाद जब उसके हत्यारों को जमानत हुई तो विदेश में पढ़े तब के केंद्रीय राज्य मंत्री जयंत सिन्हा ने उन्हें माला पहनाई और रिहाई की खुशी में उन्हें लड्डू खिलाया। उनकी तस्वीरें सारे अखबारों में छपी थीं, कुछ टेलीविजन चैनलों ने भी शायद दिखाई। उनके पूर्व वित्त मंत्री पिता यशवंत सिन्हा उन दिनों दिल्ली की सेकुलर लॉबी के पोस्टरमैन बनने की कोशिश कर रहे थे। उन दिनों भाजपा और Modi सरकार के खिलाफ आवाज उठा रहे थे और उनको लिबरल के रूप में पेश किया जा रहा था, पर बेटे की निंदा में कुछ बोलते या कहते उनको नहीं सुना मैंने। फास्ट ट्रैक कोर्ट की को शाबाशी देनी होगी कि उसने 12 में से 11 अभियुक्तों को गुनाहगार पाया और फांसी की सजा सुनाई। इसीलिए सरायकेला मामले में पहले से ही एहतियात बरती गई है, ऐसा मुझे लगता है कि किसी को बड़ी सजा ना हो सके। यह मामला पूरी तरह से केस को रफा दफा करने, कराने या कम से कम उसे कमजोर करने का है। सवाल उठता है, क्या सर्वोच्च न्यायालय इस मामले में झारखंड पुलिस, जिला अस्पताल और पूरे प्रशासन की मिलीभगत को संज्ञान में लेगा और 22 साल के गरीब अंसारी के परिजनों को न्याय दिलाएगा, जिसकी कुछ ही समय पहले शादी हुई थी मारे जाने से पहले? अगर न्यायालय की तरफ से हस्तक्षेप नहीं हुआ तो यकीनन ये मामला झारखंड के चुनाव में पोलराइजेशन का औजार बनने जा रहा है। हत्या की राजनीति और फिरका परस्ती की खाद से जमहूरियत की फसल लहलहाने की कोशिश की जाएगी। दोस्तों, दूसरा मामला है शाहजहांपुर का। सरकार ने अभी तक यूपी के इस जिले का नाम नहीं बदला, जबकि यहां तो सत्ताधारी दल के पास स्वामी, बड़े-बड़े स्वामी हैं, उनके नाम पर इस जिले का नाम रखा जा सकता है। बहरहाल उसी शाहजहांपुर में एक और उन्नाव कांड घटित होता नजर आ रहा है। शाहजहांपुर के एक लॉ कॉलेज में पढ़ने वाली 22-23 साल की लड़की ने आरोप लगाया है कि भाजपा के एक बड़े नेता और केंद्रीय राज्य मंत्री ने उसका एक साल लगातार यौन शोषण किया। वो जानबूझकर भाग गई, तब जाकर उसे मुक्ति मिली। उसके पिता को जिले के टॉप अधिकारी ने बुलाया और उक्त नेता पर आरोप लगाने से बाज आने की धमकी दी। swami chinmayanand ने आरोप को निराधार, निराधार बताया है। ये केंद्र में गृह राज्य मंत्री भी रह चुके हैं, यूपीए वन में भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेता हैं। कानून के हिसाब से उनकी गिरफ्तारी होनी चाहिए थी, उन पर मुकदमा चलना चाहिए था। ये उन पर होता कि वो कोर्ट में अपने को कैसे निर्दोष साबित करते हैं। पर योगी सरकार खामोश, Modi सरकार खामोश, शाह जी की पार्टी खामोश। अभी तक स्वामी जी पर कोई कार्रवाई नहीं, कम से कम अभी जब मैं आपके सामने हूं अभी तक कोई कार्रवाई की खबर नहीं है। तो क्या लड़की या उसके परिजनों पर कार्रवाई होगी? क्या उन्नाव दोहराया जाएगा? स्वामी जी पर पहले भी ऐसे आरोप लगे थे, कुछ मुकदमे में वो आरोपी भी बने थे। पिछले वर्ष ऐसे ही एक मामले में जारी मामले को योगी सरकार ने वापस लेने का आदेश दिया था। संभवतः ये मामला अभी भी कोर्ट में लंबित है। इस तरह के मसले आज आम हो गए हैं।
एक बनते हुए राष्ट्र के लिए ये गंभीर चुनौती है। और सन सैंतालीस के बाद अगर देखा जाए, आज़ादी के बाद से अब तक का ये सबसे बड़ा खतरा है। ये बहुत अजीब स्थिति है कि कुछ लोगों के जहन में, कुछ लोगों के दिमाग में आ रहा है कि अगर माइनॉरिटी कम्युनिटी के लोगों पर, दलितों पर, उत्पीड़ित समाज के लोगों पर, आदिवासियों पर, ओबीसी पर या किसी भी और इस तरह के सबाल्टर्न जिसे हम कहते हैं ऐसे तबकों पर कुछ हो रहा है तो कोई खास बात नहीं है, अपने पर नहीं होना चाहिए। एक खास ढंग का वर्ग, एक खास ढंग का समाज ऐसा सोचता है, लेकिन देश, माफ कीजिएगा, याद रखिएगा, देश कुछ जातियों से नहीं बना है, समाज कुछ समुदायों से नहीं बनता है, ये समूची आबादियों से बनता है। और भारत का जो लोकतंत्र है, हमारा जो राष्ट्र है, दरअसल वो एक मुकम्मल, जिसे आप कहते हैं एक बना हुआ राष्ट्र नहीं, एक बनता हुआ राष्ट्र है। भारत अब भी एक बनता हुआ राष्ट्र है। इसकी एकता, इसकी अखंडता, इसकी ताकत यही है कि हमारे जितने समाज हैं, जितने समुदाय हैं, वो सभी संविधान से बंधे हों, संविधान की रोशनी में सबको देखा जाए, कानून के हिसाब से राज चले, और वो सिलसिला कहीं ना कहीं आज पटरी से उतरता नहीं, पटरी से उतर चुका है। केवल ऐसा नहीं कि नजर आ रहा है, पटरी से उतर चुका है। पटरी पर लाने के लिए हम आपको सबको, मैं तो कहता हूं कि जो सत्ताधारी हैं उनको भी सोचना पड़ेगा, रिव्यू करना पड़ेगा, ईमानदार आत्मपरीक्षण करना पड़ेगा, तभी हम अपने राष्ट्र को सचमुच राष्ट्र बना पाएंगे जो एक चुनौती भरे संकट में आज दिखाई दे रहा है। इन्हीं शब्दों के साथ आज इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।